One, two, three, come on!
नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब के चैनल Digital Jivan में। जैसा कि आप देख रहे होंगे, ये ब्लॉग मेरा ही है जिसका नाम है aksblogs। इसके अंतर्गत आज मैं आपको नया टॉपिक बताने जा रहा हूँ। वो टॉपिक है कि कैसे किसी फ़ोटो से हम लिखे हुए कंटेंट को निकाल सकते हैं। कंटेंट निकालने के लिए सबसे पहले हमें गूगल खोलना है। गूगल खोलने के बाद इसमें हमें लिखना है ऑनलाइन OCR। ठीक है, जो पहला लिंक आपको दिख रहे हैं, बहुत सारे लिंक हैं, लेकिन पहला लिंक जो हमें दिख रहा है उससे ही हम काम करेंगे, ऑनलाइन OCR से। अब यहाँ नीचे आने के बाद यहाँ आप देख रहे होंगे सेलेक्ट फाइल का ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो जिस भी फ़ोटो का हमें टेक्स्ट निकालना है उस पर हम क्लिक करेंगे। ये मैंने चार फ़ोटो यहाँ पे अरेंज करके रखा है, लेकिन हम एक एक करके निकालेंगे। पहला फ़ोटो हमने ओपन कर लिया, ये देखिए अपलोडिंग स्टार्ट हो गया है ना, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, ये आप धीरे धीरे अपलोड होते जाएगा। इसको पूरा अपलोड कर देना है। अपलोड के दौरान आप देख रहे होंगे ये जो कन्वर्ट बटन है ये अभी डिजेबल है। जैसे ही ये पूरा अपलोड हो जाएगा ये बटन जो है कन्वर्ट का वो इनेबल हो जाएगा, मतलब वो पूरी तरीके से दिखने लगेगा। ये देखिए OCR, इसका फुल फॉर्म है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ठीक है, मतलब ये ये जो वेबसाइट है वो कैरेक्टर को रिकॉग्नाइज करता है। किसी भी फ़ोटो में अगर कोई कुछ लिखा हुआ है तो वो इसे निकालता है, है ना। हिंदी में भी ये निकाल सकता है, इंग्लिश में भी। अगर इंग्लिश में लिखा हुआ है तो इंग्लिश वर्ड निकलेगा, हिंदी में लिखा हुआ है तो हिंदी निकलेगा। ठीक है, अब कन्वर्ट बटन पे हम गौर करेंगे, ये भी डिजेबल है। जैसे ही ये फुल अपलोड होगा, देखिए इनेबल हो गया। अब हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो ये वेटिंग बोल रहा है, प्रोसेसिंग हो रहा है, प्रोसेसिंग देखिए हो रहा है। जैसे ही प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा, ये देखिए हो गया कंप्लीट। ये नीचे देखिए ये फ़ोटो में जो भी लिखा हुआ था कंटेंट वो यहाँ पे आ गया है। अब हम इसे पूरा सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल एक्स कर लेते हैं। हम कंट्रोल एक्स या कंट्रोल सी भी आप कर सकते हैं, कॉपी भी कर सकते हैं और कट भी कर सकते हैं। ये कर लिए। अब हम एक दो लाइन इंटर करने के बाद ये हम वर्ड खोल के उसमें पेस्ट कर लिए हैं ताकि हम पूरे कंटेंट को बढ़िया से तैयार कर सकें। अब हम फिर से जाते हैं वेबसाइट पे, दूसरा फ़ोटो सेलेक्ट करते हैं।
ओपन। अब ये देखिए दूसरा फ़ोटो हमने सेलेक्ट करके अपलोड किया है, ये अपलोडिंग हो रहा है। अपलोडिंग जैसे ही कंप्लीट होगा फिर हम इस पर फिर इसको कन्वर्ट पे हम क्लिक करके इसका जो टेक्स्ट है वो निकाल लेंगे। ये देखिए हो गया, कन्वर्ट पे हमने क्लिक किया, प्रोसेसिंग हो रहा है। ये दूसरा पेज है, है ना, दूसरा फ़ोटो, पहला फ़ोटो का हमने क्या देखिए आ गया। अब इसे हम क्लिक करके कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लेते हैं, कॉपी कर लिए हैं। अब यहाँ पे आके हम पेस्ट कर दिए हैं, दो बार इंटर कर दीजिए। अब तीसरा फ़ोटो को हम इसी प्रकार से सेलेक्ट करेंगे। तीसरा फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर लिया है। तीसरा फ़ोटो सेलेक्ट होने के बाद अब देखिए जैसे ही कंप्लीट होगा हम कन्वर्ट पे क्लिक करेंगे। हो गया, अब कन्वर्ट पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक किए, प्रोसेसिंग हो रहा है। जैसे ही कंप्लीट होगा ये जो बॉक्स खाली है इसमें मैटर आ जाएगा। ये देखिए, हाँ हो गया। देखिए ये मैटर आ गया, मैटर आ गया। अब इसे हम सेलेक्ट करके कट कर लेते हैं फिर से। मैं कभी कट कर रहा हूँ, कभी कॉपी कर रहा हूँ, मैं दोनों काम इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूजन में ना रहें कि कट करें या कॉपी, आप कुछ भी कर सकते हैं। कट कीजिएगा तो बॉक्स खाली हो जाएगा आपका, कट नहीं कीजिएगा, कॉपी कीजिएगा तो बॉक्स भरा हुआ रहेगा। ठीक है, अब चौथा फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर लिया है और चौथा फ़ोटो भी अपलोड लगभग हो ही गया है, हो गया। अब कन्वर्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखिए वेटिंग, अब प्रोसेसिंग। अब ये देखिए चौथा जो फ़ोटो है उसका भी कंटेंट आ गया है। ये देखिए आ गया। ये, ये चारों पेज का हमने जो मैटर है पेज में जो लिखा हुआ उसे हमने निकाल लिया है। अब हम इसे तैयार करते हैं कि कैसे हम तैयार कर सकते हैं, है ना। इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेते हैं और बगल में फ़ोटो भी हम ओपन कर लेंगे। जिस फ़ोटो का कंटेंट है फ़ोटो से मिला के हम इसे मैनेज करेंगे। ये देखिए ओवरलैप कर रहा है, इसे हम छोटा करेंगे, हम्म, थोड़ा इसे बड़ा करके अब ये जो वेबसाइट है, ये फ़ोटो में जो लिखा हुआ है मैक्सिमम ये निकाल देता है। हंड्रेड परसेंट ये काम नहीं करता है, लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट आपका समय ये बचाएगा। कुछ कुछ जो वर्ड्स होते हैं उसे ये कैच नहीं कर पाता है, तो वो आपको थोड़ा सा ठीक कर लेना होगा। उसके अलावा टोटल ये आपको ज्यों का त्यों उतार देगा, है ना। जैसे देखिए शुरू में ही अगर कुछ जैसे ज़्यादा कर्सिव राइटिंग में लिखा हुआ है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, लेकिन जो आपका प्लेन लेटर में लिखा हुआ है उसमें कहीं इसमें प्रॉब्लम नहीं है, वो पूरा एक्यूरेट लिख देता है, है ना। जैसा कि आप नीचे देख रहे होंगे ब्लू लाइन जो है what happened when you don't वाला जो लाइन है, वहाँ से आप देख रहे होंगे ये टोटल एक वर्ड बाय वर्ड पूरा मिलेगा, कहीं भी ऐसा नहीं रहेगा कि गलत रहेगा, है ना। सिर्फ कर्सिव राइटिंग में जो है इसे थोड़ा परेशानी होती है, लेकिन अगर सीधा सीधी लिखा हुआ है तो आप बहुत आसानी से इस वेबसाइट का उपयोग करके अपना काफ़ी समय बचा सकते हैं। अगर किसी फ़ोटो से आपको देख देख के कुछ टाइप करना है तो बस उसे उसका फ़ोटो खींच लीजिए, आप वेबसाइट पे लोड कीजिए और इस तरीके से उसका जो भी उसमें लिखा हुआ है इसको आप निकाल सकते हैं। इससे आपका काफ़ी समय बच जाएगा। अब मैं चारों पेज को एक एक करके एडिट करूँगा। अब मैं थोड़ा सा इसे फास्ट कर देता हूँ ताकि समय कम लगे, ठीक है। आप देखते जाइए, इसके बाद आवाज़ नहीं आएगा। अब थोड़ा सा स्पीड जो कैलकुलेशन होगा, जो यहाँ पे काम होगा, थोड़ा स्पीड हो जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा, ये जो फाइल है ये पूरी तरीके से एडिट हो गया है। तो इस प्रकार आप इसका उपयोग कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।